नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi के खास दोस्त Benjamin Netanyahu अब Israel के अगले प्रधानमंत्री होंगे। टाइम्स ऑफ Israel की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने बहुमत से सत्ता में वापसी की है। तीन नवंबर को हुई फाइनल राउंड की काउंटिंग में नेतन्याहू की लिकुड पार्टी ने 120 में से चौसठ सीटें जीत ली हैं, जिसके बाद अब ये तय हो चुका है कि Benjamin Netanyahu ही अब Israel के अगले प्रधानमंत्री होंगे। ये भारत के लिहाज से अच्छी खबर है और आपको बता दें, भारत के लिए Benjamin Netanyahu का Israel में इस तरह से प्रधानमंत्री के तौर पर वापसी करना जाहिर तौर पर एक अच्छी खबर है। और वैसे तो भारत और Israel के अगर रिश्तों की बात की जाए तो वो हमेशा से ही मजबूत रहे हैं, लेकिन चूंकि अब Benjamin Netanyahu एक बार फिर Israel की कुर्सी पर बैठ चुके हैं, तो ऐसे में ये रिश्ते और ज्यादा मजबूत होंगे और ज्यादा बेहतर होंगे। ये भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी उम्मीद जाहिर की है। आपको बता दें, नेतन्याहू के भारत के साथ काफी अच्छे रिश्ते रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उन्हें इस जीत की बधाई दी है। उन्होंने लिखा कि चुनावी जीत पर मेरे दोस्त नेतन्याहू को बधाई, हम मिलकर भारत Israel स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को आगे ले जाएंगे। ये उम्मीद उनकी तरफ से जाहिर की गई है। पांच साल पहले Benjamin Netanyahu प्रधानमंत्री रहते हुए भारत आए थे और Israel के वो दूसरे प्रधानमंत्री थे जो कि भारत आए और तब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने प्रोटोकॉल तोड़कर उन्हें रिसीव करने के लिए वो एयरपोर्ट पर भी गए थे। इसी साल वो Israel दौरे पर भी गए थे। Modi पहले भारतीय प्रधानमंत्री थे जिन्होंने Israel की यात्रा की थी। दोनों एक दूसरे को दोस्त बता चुके हैं। अब नेतन्याहू के प्रधानमंत्री बनने पर भारत और Israel दोनों देश आतंकवाद, टेक्नोलॉजी और ट्रेड पर एक साथ काम कर सकते हैं। दोनों देशों के बीच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी हो सकता है, इसकी उम्मीद भी जाहिर की गई है। तो जाहिर तौर पर आतंकवाद के खिलाफ भारत की जो लड़ाई है उसमें अगर भारत को Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu का साथ मिलता है तो ये अपने आप में बड़ी बात होगी। और यही वजह है चूंकि Benjamin Netanyahu ने भी आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी है, तो ऐसे में आतंक के खिलाफ भारत को अब Benjamin Netanyahu यानी Israel के प्रधानमंत्री का साथ मिलेगा, ये कहीं ना कहीं तय माना जा रहा है। और खबर ये भी है कि दरअसल 2024 में अब donald trump भी चुनाव मैदान में उतरेंगे, तो ऐसे में अगर अब donald trump की वापसी भी अमेरिका में हो जाती है तो कहीं ना कहीं ये तीनों खास दोस्त मिलकर आतंक के सफाया कर सकते हैं, आतंक के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई लड़ी जा सकती है। क्योंकि अभी तक हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं सिचुएशन जो है तमाम दुनिया के बड़े देशों में वो बदली है। खासतौर पर रूस और यूक्रेन युद्ध के बाद तमाम जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो अलग हो चुकी हैं। वहीं रूस जो है उसे लगातार भारत का साथ मिल रहा है, रूस लगातार भारत का साथ दे भी रहा है, लेकिन वहीं अमेरिका के जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं यानी जो बाइडन, वो कहीं ना कहीं जिस तरह से पाकिस्तान का साथ दे रहे हैं, जिस तरह से पाकिस्तान को वो आ, उनके जो तमाम रक्षा उपकरण हैं उसके मेंटेनेंस का खर्चा दे रहे हैं, वो अपने आप में चिंता का विषय है। क्योंकि पाकिस्तान अपने रक्षा उपकरणों का इस्तेमाल किस लिहाज से करता है, किस लिए करता है, वो दुनिया के तमाम लोग बखूबी तरीके से जानते हैं। और सिर्फ लोग ही नहीं, दुनिया के ये तमाम बड़े नेता भी बखूबी तरीके से जानते हैं कि पाकिस्तान किस तरह से आतंक को बढ़ावा देने के लिए अपने तमाम फाइटर जेट से लेकर तमाम रक्षा उपकरणों का इस्तेमाल करता रहा है। और यही वजह है कि donald trump की अगर वापसी अमेरिका में होती है तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये जो तिगड़ी है यानी donald trump, प्रधानमंत्री Narendra Modi और साथ ही साथ Israel के जो प्रधानमंत्री बन चुके हैं benjamin netanyahu, वो कहीं ना कहीं आतंक के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई जो भारत की रही है उसमें एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। तो भारत के लिहाज से ये काफी अच्छी खबर है कि benjamin netanyahu Israel के अगले प्रधानमंत्री होंगे। आपको बता दें, तिहत्तर साल के benjamin netanyahu उन्नीस सौ छियानवे से 1999 और 2009 से 2021 तक यानी 15 साल तक वो Israel के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू औपचारिक रूप से 15 नवंबर के बाद प्रधानमंत्री नियुक्त किए जाएंगे। इस बीच Israel स्टेट प्रोटोकॉल के मुताबिक राष्ट्रपति जो हैं Israel के इसहाक हर्जोग नेतन्याहू को सरकार बनाने का वक्त देंगे और इस तरीके से वो अब इस गद्दी पर बैठेंगे। तो ये भारत के लिए अच्छी खबर है। भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उन्हें इस जीत की बधाई थी। अगर भारत और Israel के संबंधों की बात की जाए, अगर रिश्तों की बात की जाए तो जाहिर तौर पर वो अच्छे ही रहे हैं, लेकिन 2018 में नेतन्याहू का दौरा दोनों देशों के संबंधों में मील का पत्थर साबित हुआ और इससे पहले जुलाई 2017 में मोदी Israel के दौरे पर गए और ऐसा करने वाले वो पहले प्रधानमंत्री बने। मोदी के दौरे पर ही दुनिया ने नेतन्याहू के साथ उनकी वो केमिस्ट्री देखी जिसके बाद दोनों पक्के दोस्त कहे जाने लगे। दोनों नेताओं ने कई गंभीर मसलों पर बातचीत भी की और दोनों देशों के बीच मजबूत व्यापारिक संबंध भी कायम हुए। उन्नीस सौ बानवे में 200 मिलियन डॉलर का व्यापार था, तो वहीं साल 2021 से 22 में ये बढ़कर सात दशमलव आठ छह अरब डॉलर तक पहुंच गया। यानी कितना ज्यादा व्यापार में बढ़ोतरी हुई है भारत और Israel के बीच, ये साफ तौर पर आंकड़े बताने के लिए काफी हैं। और भारत और Israel के बीच द्विपक्षीय संबंध के बारे में प्रधानमंत्री Narendra Modi के Israel दौरे के बाद और ज्यादा वो संबंध मजबूत हुए हैं। उस दौरे के बाद से ही दोनों देशों के बीच संबंधों की आधारशिला नए आविष्कारों और रिसर्च पर तैयार हुई। अब आपको बता दें, राजनीतिक संकट के बाद भी दोनों देशों के रिश्तों पर कोई आंच नहीं आई। Israel, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के साथ मिलकर भारत एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर बातचीत कर रहा है और माना जा रहा है कि नेतन्याहू के सत्ता में लौटने के बाद अब इस पर जल्द ही ध्यान दिया जा सकता है। तो ये जाहिर तौर पर भारत के लिए अच्छी खबर है कि भारत के खास दोस्त या यूं कहें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के खास दोस्त benjamin netanyahu एक बार फिर Israel की गद्दी पर बैठ चुके हैं। जो राजनीतिक संकट लगातार चल रहा था Israel में, वो कहीं ना कहीं उसका अंत अब होता दिखाई दे रहा है, जिस तरह से ये नतीजे जो हैं Israel में सामने आ चुके। फिलहाल ये अंतर्राष्ट्रीय खबर है, लेकिन बड़ी खबर है कि Israel के प्रधानमंत्री अब benjamin netanyahu होंगे, जो कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के बेहद खास मित्र हैं और जाहिर तौर पर आतंक के खिलाफ भारत की जो लड़ाई हमेशा से रही है, उस लड़ाई को लड़ने में वो अहम भूमिका आने वाले वक्त में निभाएंगे। भारत के साथ जो व्यापारिक रिश्ते हैं वो और ज्यादा मजबूत होंगे, जो भारत के Israel के साथ संबंध हैं वो और ज्यादा खास होंगे। और जैसा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी जिक्र किया है कि जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उस पर काफी ज्यादा ध्यान दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर ये ना सिर्फ Israel के लिए बड़ी खबर है बल्कि भारत के लिए एक बेहद अच्छी खबर कह सकते हैं। और वहीं बात अब अमेरिका की, तो अमेरिका पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई हैं, क्योंकि जो बाइडेन जिस तरह से वहां सत्ता संभाल रहे हैं, जिस तरह से वो पाकिस्तान को आ, उनके रक्षा उपकरणों के लिए मेंटेनेंस का खर्चा दे रहे हैं, लेकिन वहीं बात अगर donald trump की की जाए तो प्रधानमंत्री की खास दोस्ती donald trump के साथ भी देखने को मिली है। तो ऐसे में 2024 में donald trump चुनावी मैदान में उतरेंगे, क्या जीत हासिल करेंगे नहीं करेंगे वो आने वाले वक्त में देखना होगा। लेकिन अगर अलग-अलग देशों की सत्ता की कुर्सी पर ये तीन दोस्त होंगे तो जाहिर तौर पर आतंक के खिलाफ लड़ाई और ज्यादा मजबूत होगी, ये ऐसा विशेषज्ञों का मानना है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।